हेलो फ्रेंग्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल हेल्थ बेनिफिट्स आज मैं आपको बताऊंगी हार्ट अटेक रोकने का घरेलू उपाए वो भी सिर्फ एक मिनट में यानि कि आप एक मिनट में हार्ट अटेक की प्रॉब्लम को रोक सकते हैं प्रिद्यगात या हार्ट अटेक जिसी हम समाने भाषा में दिल का दौरा या MI, Myocardial Infection भी कहते हैं जब हार्ट की मासपेशियों को रख्त के साथ ऑक्सीजन पहुचाने वाली कोई रख्त वाही का किसी कारण से अवरुद्ध हो जाती है यानि ब्लाक हो जाती है और हित्य के किसी हिस्से में रख्त प्रवहा बंद हो जाता है तब दिल का दौरा पढ़ता है कई बार तो ये दिल का दौरा या हार्ट अटैक छोटा होता है पर कई बार किसी व्यक्ति की जान भी जा सकती है पहले ये समस्या केवल 40 वर्ष से अधिकायों के लोगों में पाई जाती थी परंतु अब लोगों की बिगड़ी हुई जीवन शैली के कारण 20 से 25 वर्ष के युवा भी इस समस्या से पीड़ित मिलते हैं यदि हार्ट अटैक में पीड़ित को समय पर उपचार नहीं मिलता है तो रिद्य के मासपेशी के उस भाग की मृत्यू हो जाती है पीड़ित व्यक्ति को जितने जल्दी मदद मिलती है उसके रिद्य को उतनी कम छती पहुंस हैं ऐसे में अगर पहले ही लक्षणा को पहचान लिया जाए तो दिल के दौरे को रोकना काफी हद तक सफल हो सकता है कई बार दिल का दौरा इतना हलका नहीं होता कि मरीच को डॉक्टर के पास ले जाने का मौका दे इसलिए आपको ये जानना बेहत जरूरी है कि इस तरह क कि इस्तिती में आपको क्या करना चाहिए ताकि किसी की जान बचाई जा सकते हैं आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप सिर्फ एक मिनट में दिल के दौरे को रोक सकते हो हाट इटेक से बचने के लिए आपको एक मिश्टर बनाना है जिसके लिए सामगरी है थोड़ा सा ला लाल मिर्च 50% अलकोहल आप वोटका भी यूज़ कर सकते हैं एक लीटर की कांच की बोतल और दस्ताने अब ये आपको कैसे बनाना है इस मिश्टरन को तयार करने से पहले अपनी हातों को दस्तानों से धखले फिर बोतल में चौथाई हिस्सा लाल मिर्च पाउडर को डाल और इसमें उतना ही अलकोहल डाले जिससे पाउडर समा जाए दूसरी तरफ ताजी साबुत लाल मिर्च को Wrestling में डाल कर ब्लेंड कर लीजे और इसमें सिफ उस मात्रा में अलकोहल डाले जिससे आपको एक सौस जैसा मिश्रन प्राप्ट हो जाये साबुत लाल मिर्च से बने पेस्ट को बोतल में डाल दीजिए अब आपकी बोतल तक्रीबन 750 मिलिलीटर तक भड़ जाएगी बोतल को अलकोहल से उपर तक भड़ दें और उपर से बंद कर दें दिन में बोतल को चार छे बार हिलाएं ताकि सारी और अच्छे से मिक्स हो जाएं इस मिश्रण को दो ह जब तक कि मरीश की हालत में सुधार ना आ जाए तो दोस्तों ये था एक आसान सा घरेलू उपाय जिसकी मदद से आप हार्ट अटेक वाले पेशिंट की जान बचा सकते हैं वो भी सिर्फ एक मिनट में क्योंकि आपके पास समय बहुत कम होता है उस टाइम तो आप इस अगर अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना हेल्थी टिप्स और हेल्थ बेनिफिट्स के नए-ने तरीके लाती रहती हैं तो फ्रेंज आपसे फिर